हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग आप आज मैं टॉपिक लेकर आया कि एक transistor का Emitter Collector Base कैसे फाइंड आउट करेंगे ओके तो उसके लिए आपको एक multimeter का ज़रूरत पड़ेगा ओके एक multimeter. इसको आ, ये पोल उसको लेकर आ जाइए कंटिन्यूटी में कंटिन्यूटी ठीक है? ये वाला पोर्शन पे लेकर आइए कंटिन्यूटी में ओके उसके बाद ये देखना है कि आपको एक टर्मिनल ये this is red for positive black for negative ये ऐसा एक एक पिन पे रखे देखना है कि अभी देखो ये हमारा राइट वाला पिन पे पॉजिटिव का पिन रखे हम ऐसे चेक करके दे रहे देख रहे हैं। देखिए नो रीडिंग ओके इधर भी नो रीडिंग देख लिया नो रीडिंग ठीक है? तो अभी इसको मैं उल्टा करके देख लेंगे। उल्टा करके नेगेटिव को ये पिन पे रखे, ये बीच वाला पिन पे लगा के देख रहे हैं। देखिए रीडिंग आ रहा है, देखिए ये रीडिंग आ रहा है। दैट मीन्स ये बेस हो गया। ये दोनों पिन एमीटर और कलेक्टर हो सकते हैं। अभी एमीटर और कलेक्टर कैसे फाइंड आउट करेंगे? मैं बीच वाला पिन पे लगा के देख लेंगे। रीडिंग हो रहा है सेवन ट्वेंटी फाइव ओके और ये लेफ़्ट वाला पिन पे रखे है कि सेवन ट्वेंटी सेवन ओके तो जिसका ज़्यादा रीडिंग आ रहा है वो एमीटर है और जिसमें कम रीडिंग आ रहा है वो कलेक्टर है और जिसमें ये आ, बेस जो है बेस से रखे बेस में ये एक्चुअली ये पीएनपी transistor है इसलिए ये नेगेटिव पिन बेस पे रखता है। अगर एनपीएन transistor है तो पॉजिटिव पिन इसका उल्टा हो जाता है। तो एमीटर ज़्यादा रीडिंग दे देंगे 727 और कलेक्टर कम रीडिंग देते हैं 725। तो इस तरीके से आपको एक transistor का Emitter Collector Base चेक कर सकते हैं ओके। और एक transistor का एनपीएन और पीएनपी क्या होता है, transistor का वर्किंग प्रिंसिपल कैसे होता है, और transistor एक एम्पलीफायर होकर कैसे काम करता है और एक स्विच होकर कैसे काम करता है, ये सबकी डिटेल वीडियो में डालेंगे मेरा चैनल पे। तो आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। Have a nice day.